खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, Mithun-मिथुन राशि वालों के लिए खुशखबरी। अब Mithun-मिथुन राशि वाले अपने कान खोल कर सुने, थोड़ा सा अच्छे से सुने, क्योंकि ऐसे शुभ समाचार बड़ी किस्मत से मिलते हैं सुनने को और लंबे वक्त के बाद मिलते हैं सुनने को। प्रेम, धन, दौलत, लग्जरी के कारक ग्रह शुक्र अपनी उच्च राशि में जा रहे हैं 15 फरवरी को, यानी मीन राशि में। और मीन राशि में शुक्र का गोचर होगा और वहां पर पहले से ही स्वागत कर रहे हैं देवगुरु बृहस्पति, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति भी मीन राशि में बैठे हुए हैं अपनी स्वयं की राशि में। तो मीन राशि में गुरुदेव पहले से हैं, शुक्र जाने वाले हैं 15 फरवरी को शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर लगभग, और यह वहां पर रहेंगे 12 मार्च तक। तो फरवरी का आधा महीना और मार्च का आधा महीना लगभग लगभग आपके लिए खुशखबरी खुशखबरी से भरा होगा, खुशियों के आलम से भरा होगा। शुक्र सभी प्रकार के सुख देते हैं। शुक्र अच्छा है तो सभी सुख अच्छे हैं, शुक्र नहीं तो सब जीरो है। शुक्र प्यार है, शुक्र मोहब्बत है, शुक्र आशिकी है, शुक्र शायरी है, शुक्र फिल्मी दुनिया है, शुक्र ये प्रकृति है, शुक्र एक बढ़िया सुंदर भोजन है, शुक्र आभूषण है, शुक्र अच्छे वस्त्र है, अच्छा घर, अच्छा बंगला और घर में जो साफ सफाई है वो शुक्र है। शुक्र लक्ष्मी है, शुक्र जो है धन दौलत है। बिना शुक्र के अंधकार है और जहाँ शुक्र है वहाँ पर चमत्कार है, रोशनी है। तो शुक्र धन दौलत प्राकृतिक सुंदरता, सुंदरता के कारक ग्रह हैं और देवगुरु बृहस्पति धर्म के ग्रह हैं, ज्ञान के ग्रह हैं, बुद्धि के ग्रह हैं और पैसा देने वाले ग्रह हैं, संतान के ग्रह हैं, शादी कराने वाले देवगुरु बृहस्पति और शादी का सुख देने वाले शुक्र होते हैं। तो दोनों ही शिक्षक हैं, टीचर हैं, या कहें दोनों ही प्रोफेसर हैं। शुक्र भी प्रोफेसर, गुरु भी प्रोफेसर, वो भी बहुत उच्च दर्जे के। दोनों प्रोफेसर एक साथ बैठेंगे तो उनका जो ज्ञान होगा वो हर राशि को मिलेगा। हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं Mithun-मिथुन राशि की, तो Mithun-मिथुन राशि वालों को शुक्र का भी ज्ञान मिलेगा, गुरु का भी ज्ञान मिलेगा। तो यानी कि जब ज्ञान ही सबसे बड़ा धन है इस धरती पर, तो आपके लिए मजबूत स्थिति होने वाली है, आपके लिए सब कुछ बहुत बेहतर होने वाला है। शुक्र धन के कारक ग्रह हैं। आसमान में जो सबसे तेज चमकता हुआ तारा होता है वो होता है शुक्र, और शुक्र पैसा है। तो शुक्र Mithun-मिथुन राशि वालों का पैसा खर्च करवाएँगे शुभ कामों में, शुक्र Mithun-मिथुन राशि वालों का धन खर्च करवाएँगे जरूरत के कामों में, जिस पैसे को खर्च करके आपको खुशी आएगी। और ये 10वें घर में हो रहा है चमत्कार। तो यहाँ पर हंस नामक पंच महापुरुष योग गुरु बनाएँगे और मालव्य योग कौन बनाएगा?
शुक्रदेव बनाएंगे। तो आप समझ लीजिए सब कुछ बढ़िया ही बढ़िया है। और आपकी राशि के स्वामी बुध भी ज्ञान के कारक ग्रह हैं, बुद्धि और वाणी के कारक ग्रह हैं। तो तीन ऐसे ग्रह हैं जो ज्ञान के कारक हैं, वाणी के कारक हैं, बुद्धि के कारक हैं, उनका मिलना कहीं ना कहीं चमत्कार दिखाएगा। और शुक्र और जब बुध मिलते हैं तो श्री लक्ष्मी नारायण योग भी बनता है। तो आप इतना समझ लें, ये साल 2023 का सबसे शानदार मौका होगा और ये मौका दोबारा शायद इस साल में कभी नहीं मिलेगा। तो आप ये समझ लें आपका भाग्य चमकने वाला है। दशम भाव केंद्र भाव में बैठकर दोनों ग्रह आपको मालामाल करने वाले हैं, हर प्रकार का सुख देने वाले हैं। पैसा खर्च होगा लेकिन पैसा आएगा भी, पाप कर्तरी योग भी बनेगा, थोड़ी बहुत सावधानियां भी रखनी होगी। तो चलिए क्या करना है क्या नहीं करना है ये सब मैं आपको बताऊंगा। और जो शुगर रोगी हैं वो ध्यान रखें, पहले बता देता हूँ। जिनको डायबिटीज़ है वो ध्यान रखें, ब्लड प्रेशर के मरीज़ ध्यान रखें, गैस एसिडिटी से जो लोग परेशान हैं वो ध्यान रखें। और इस समय में प्यार हो या पैसा हो उसमें ईमानदारी पूरी दिखाइएगा। तो आपके लिए मालव्य योग और हंस नामक योग बन रहा है दसवें घर में। और गुरु की बढ़िया दृष्टि, गंगा जल जैसी पवित्र दृष्टि चौथे घर पर होगी और शुक्र की भी होगी। तो घर में सुख शांति समृद्धि आएगी, परिवार बसेगा, शादी होगी, शादी का सुख मिलेगा, लड़ाई झगड़े खत्म होंगे, परिवार में अच्छी अच्छी चीजें आएंगी जिसका उपयोग करके आप खुश हो जाएंगे, दिल खुश हो जाएगा कि अब मुझे ये मिल गया, अब मुझे वो मिल गया। अब आप एक बच्चा है उसको खिलौना मिल जाता है तो कितना खुश होता है, ऐसे आपको नौकरी मिल जाएगी अगर नौकरी की ज़रूरत होगी, किसी को पत्नी मिल जाएगा, किसी को पति मिल जाएगा, किसी को बढ़िया भोजन मिल जाएगा, किसी को घर मिल जाएगा, किसी को वस्त्र मिल जाएगा, किसी को ज़िंदगी के सारे सुख मिल जाएंगे। कोई गर्लफ्रेंड के साथ घूमेगा, कोई बॉयफ्रेंड के साथ घूमेगा, लेकिन मर्यादा में, तभी आपको अच्छे सुख मिलेंगे। बढ़िया घूमना फिरना होगा, ट्रैवल होगा, देश विदेश की यात्राएं होंगी, विदेशी कंपनी में नौकरी होगी, पुरानी जो गंदी सड़ी नौकरी है उससे आप मुक्ति पाकर बढ़िया नौकरी करेंगे। व्यवसाय जो चल नहीं रहा था वहां पर आप, आप दम भर देंगे, व्यवसाय चलने लगेगा, भागने लगेगा, पैसा आने लगेगा, सही इन्वेस्टमेंट होगा, आप छुपे रुस्तम होंगे, आप आपके जो छुपे हुए गुण हैं जो दुनिया देख नहीं पा रही थी वो गुण दुनिया के सामने आएंगे और दुनिया को आप दिखा देंगे कि मैं हूं नंबर वन। भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा, घर बना लेंगे, सम्मान प्राप्त होगा। जो लोग आपको देखते नहीं थे, जो लोग आपकी तरफ उंगली उठा के बात करते थे, आज वो नमस्कार करेंगे आपको, आज आपसे इज्जत से बात करेंगे। जिस काम की शुरुआत करेंगे उस काम के शुरू होते ही आपको सफलता मिलेगी। भाइयों से धन प्राप्त होगा, भाइयों का काम मिलेगा, आप खूब कमाएंगे, मेहनत से पूरा कर लेंगे आप सब कुछ। अपना पैतृक संपत्ति बढ़ेगी, पिता का सम्मान बढ़ेगा, पिता का धन बढ़ेगा, पिता की पदोन्नति होगी, परिवार में सुख शांति होगी, माता का प्यार बढ़ेगा, माता की सेहत को लेकर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उच्च स्तर की सफलता आपको मिलने वाली है, आपका इंतजार खत्म होने वाला है। पिता की सेवा आपको शुभ परिणाम देगी। केसर का टीका माथे पे लगाइएगा। परिवार में हर सुख सुविधा का सामान होगा, सुई से लेकर हवाई जहाज तक आपके घर में होगा, हर छोटी बड़ी चीज होगी, देश विदेश की यात्रा होगी। मालव्य योग आपको धनी बनाएगा, बुद्धिमान बनाएगा, टीवी मीडिया सोशल मीडिया में आपको नाम कमा देगा, सफलता सामने आकर खड़ी हो जाएगी। भौतिक सुख इस दुनिया में जो चीज़ पैसे से खरीदी जा सकती है वो खरीद लेंगे, जो चीज़ बातों से खरीदी जा सकती है वो खरीद लेंगे, जो चीज़ भावनाओं से खरीदी जा सकती है वो भी खरीद लेंगे, आप सब खरीद लेंगे। व्यापार की चिंता नहीं करिए, दौड़ेगा व्यापार। आप ज्ञान के मामले में नंबर वन रहेंगे, शिक्षक हैं, टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, तर्क वितर्क करते हैं, विद्यार्थी हैं, झटपट सफलता परीक्षा प्रतियोगिता में मिलेगी। बातों ही बातों में दिल जीतने के माहिर होंगे, परिवार का सपोर्ट होगा, धन कमाएंगे, सभी लोगों के बीच में लोकप्रिय हो जाएंगे। जो लोग आपसे बात नहीं करते थे अब वो आपके आगे पीछे चक्कर लगाएंगे और आपसे रिश्ता जोड़ने की कोशिश भी करेंगे। छात्र छात्राओं के लिए बढ़िया वक्त है, प्रोफेसर्स के लिए बढ़िया वक्त है, पीएचडी कर रहे हैं, कोई भी पढ़ाई कर रहे हैं उसके लिए बढ़िया वक्त है। विदेश में जाकर किसी अच्छे स्कूल कॉलेज में इंटरेस्ट दीजिए। इंटरव्यू में सफलता पाने का सही समय है, इंटरव्यू दे डालिए, मन मुताबिक पैकेज मिल जाएगा। घूमने फिरने के लिए बढ़िया वक्त है, तीर्थ यात्रा करने के लिए बढ़िया वक्त है। जरूर से अधिक खर्चे मत करिएगा, बस ध्यान रखिएगा। शादी के लिए बढ़िया वक्त है, शादी हो गई है तो पत्नी के साथ रोमांटिक पल बिताने का बढ़िया वक्त है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने का बढ़िया वक्त है। धन आएगा, खर्चे भी होंगे, बहुत ही बढ़िया होने वाला है। माँ लक्ष्मी की आराधना करिए, भगवान विष्णु की आराधना करिए, श्री यंत्र की पूजा करिए, गाय को रोटी दीजिए, आपके काम बन जाएंगे। श्री यंत्र पर कुमकुम का टीका लगाएं, केसर का टीका लगाएं, देसी घी का दीपक जलाएं, पत्नी का सम्मान करें, पत्नी की सलाह से काम करें, बढ़िया साफ सुथरे कपड़े पहने, घर को साफ सुथरा रखें। आपके अंदर वासना जागृत नहीं होनी चाहिए, किसी का घर मत उजाड़िए, किसी की पत्नी पर या किसी की बहन बेटी पर बुरी नज़र मत रखिए। विवाह के योग आपके बन रहे हैं, आप दिल खोलकर वक्त का आनंद लेंगे। घर वाले आपको अब ये नहीं कहेंगे कि तुम लायक नहीं हो, तुम बहुत लायक हो। तुम लायक पहले भी थे, लेकिन हमारी कमी थी कि हम तुम्हारे गुणों को देख नहीं पाए। अब आप अपने घर के लिए क्या कहते हैं, वो चिराग बनकर निकलने वाले हो जो पूरे घर को ही नहीं पूरे मोहल्ले को रोशन कर देगा। आपके बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपको मिलने वाला है। और केसर का टीका लगाइए, माता पिता का सम्मान करिए। अगर आप छोटे बच्चे हैं, मान लीजिए आपके घर में कोई और मिथुन राशि का नहीं और आप छोटे बच्चे हैं, तो आपके माता पिता की तरक्की होगी, आपके दादा दादी की तरक्की होगी। पैसा तो आएगा क्योंकि आपको सुख भोगना है। और अगर आप खुद बड़े हैं, जवान हैं, स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई में तरक्की, नौकरी करते हैं तो नौकरी में तरक्की, व्यापारी हैं तो व्यापार में तरक्की, पढ़ाई करते हैं तो पढ़ाई में तरक्की।
धर्म से जुड़े हैं तो धर्म में तरक्की, कर्म में तरक्की। मैं यही कहूँगा, ढोल नगाड़े बजाइए और कहो सुनिए सुनिए सुनिए, अब मिथुन राशि वालों के घर में खुशखबरियाँ रोज होंगी। रोज आइए, रोज मिठाई के डिब्बे खुलने वाले हैं। आज ये तो कल वो। अब तो मिठाई के डिब्बे खोलने के बहाने नहीं होंगे, अब तो रोज मिठाई आएगी और आप खुशहाल हो जाएंगे। लेकिन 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 शर्त यह है कि अगर आपकी मेहनत सही है, आपकी जन्म कुंडली में सितारे सही हैं, तो ये दुनिया और ये दौलत आपकी है। और अगर सितारे अच्छे नहीं हैं, आपकी मेहनत सही नहीं है, तो सब कुछ ज़ीरो भी हो जाएगा। तो सबको तो नहीं मिलेगा, लेकिन जिनकी सितारे अच्छे हैं, जिनकी मेहनत अच्छी है, उनको ज़रूर मिलेगा। वो कैसे मिलेगा ये तो ईश्वर जानता है, लेकिन मिलेगा ज़रूर। एक बड़ा परिवर्तन आपके कार्य क्षेत्र में होने जा रहा है, एक बड़ा परिवर्तन आपके घर में होने जा रहा है। अब तरक्की का रास्ता खुलने जा रहा है, बहुत बढ़िया है। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवाते हैं, बनवाइए और अपनी जन्म कुंडली को दिखलवाइए। ऐसे शुभ मौके अपने हाथ से मत जाने दीजिए। एक बार जन्म कुंडली हमने देख ली तो फिर उसके बाद उपाय पता चल जाएंगे और एक दो दिन नहीं, सालों साल ऐश करिए। बस एक बार अपनी जन्म कुंडली में जो मजबूत ग्रह हैं उनको और अच्छा करिए, जो कमज़ोर हैं उनको भी अच्छा करिए और सही मार्गदर्शन पाइए, सही रत्न पहनिए, सही आभूषण पहनिए, सही रुद्राक्ष पहनिए, सही पूजा करिए, तभी तरक्की मिलेगी। गलतियां करेंगे तो कुछ हाथ नहीं आएगा, वीडियो को सुनने से कुछ नहीं मिलेगा। वीडियो में जो कर्म की बात की गई है, ज्ञान की बात की गई है, उसका उपयोग भी करिए, तभी सफलता मिलेगी। हरिओम, नमस्कार।